किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं, आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो, हमेशा हमारी परम पिता परमेश्वर से यही कामना है। साथियों, हमने पिछले भाग में cotton के अंदर यानी कपास के अंदर हम वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग किस प्रकार से करें, तरल वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग कैसे हम करें और किस तरह से हम ENHAANCER का उसके अंदर उपयोग करें, इस विषय पर हमने विस्तार से बातचीत की। आज से अगर तीन साल पहले की बात करें या चार साल पहले की बात करें तो cotton के अंदर, कपास के अंदर काफ़ी बेनिफिट्स फार्मर ने उठाए और जिस किसान ने वेस्ट डिकम्पोजर का ईमानदारी से उपयोग किया उस साथी को बेहतरीन परिणाम भी मिले। लेकिन आज जो हमारा विषय है वो भी cotton के ऊपर ही है, उसके सेकंड भाग में। ये आपके लिए सबसे ज़रूरी वीडियो होगा, महत्वपूर्ण वीडियो होगा, आपके काम आने वाला वीडियो होगा और ये वीडियो आपकी हजारों वो समस्याएं खत्म कर देगा जो cotton में आती हैं। साथियों, मैं अमित महला हरियाणा से। मेरे प्रिय किसान साथियों, आप जानते हैं कि हमारी cotton में, हमारी कपास में तरह तरह की बीमारियां आती हैं और उस बीमारियों के आने के बाद हम महंगी महंगी रासायनिक पेस्टिसाइड्स का उपयोग हम उसके अंदर करते हैं, फिर भी उसमें उतना बेनिफिट हम नहीं ले पाते जितना बेनिफिट हमें चाहिए। आज अगर हम कपास की मुख्य बीमारी, मुख्य रोगों की अगर हम बात करें तो सबसे पहले थ्रिप्स का प्रकोप होता है, सेकंड सफ़ेद मक्खी का प्रकोप होता है और वाइट फलाई का तो इतना भयंकर प्रकोप होता है कि पूरी फसल चौपट हो जाती है। और थ्रिप्स का अटैक अगर पूर्ण रूप से पौधे पर आ जाए तो पौधे की बढ़वार रुक जाती है। सुंडी का प्रकोप मान लीजिए, न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी मान लीजिए, बढ़वार का ना होना वो मान लीजिए, यानी इतनी बीमारियां cotton में आती हैं जिसका कोई अनुमान हम नहीं लगा सकते और उसके लिए हमें हर सात दिन दस दिन के अंतराल से उसके अंदर छिड़काव लगातार कंटिन्यू करवाना होता है, वो हमारी एक मजबूरी होती है। आज हम उसी विषय पर बात करेंगे क्योंकि रोगों से संबंधित जो समस्याएं हमारे पहले थी वो आज जैविक की ही नहीं रासायनिक वालों की भी इस ENHAANCER के कारण खत्म हो गई है। बढ़वार की समस्या अगर आपके सामने है वो भी वो भी ENHAANCER का उपयोग करने से ग्रोथ प्रमोटर का ही काम करेगा। मान लीजिए आप कीट, कीटनाशक के रूप में इसका उपयोग नहीं करना चाहते हैं और ग्रोथ प्रमोटर के रूप में अगर आप इसका उपयोग करना चाहते हैं तो कोई भी माइक्रोन्यूट्रिएंट जो आपने बना रखा है, चाहे पीयूषा अमृत आपने बना रखा हो, चाहे पत्तों का अर्क आपने बना रखा हो, चाहे पत्थरों का घोल आपने बना रखा हो, चाहे दालों से बने हुए माइक्रोन्यूट्रिएंट का आपने उपयोग कर रखा हो, किसी को एक को इसके अंदर मिला के छिड़काव करवा दीजिए और उसके अविश्वसनीय रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे।
सबसे पहले हम बात करेंगे थ्रिप्स का प्रकोप। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से, थ्रिप्स का ENHANCER के उपयोग के कारण पहले ही छिड़काव में थ्रिप्स के ऊपर हमने कंट्रोल देखा है। फिर भी हल्का बहुत अगर रह भी जाता है, थ्रिप्स पूर्ण रूप से कंट्रोल नहीं होता है, तो एक छिड़काव और करवा दीजिए, थ्रिप्स बिल्कुल खत्म हो जाएगा। कुछ साथियों ने हमसे पूछा कि सर इसका रिजल्ट कितने दिन तक रहता है, यानी उसका असर कितने दिन तक रहता है। पंद्रह से बीस दिन, एक माह तक इसका रिजल्ट रहता है, इसका असर रहता है। और पूरी फसल में मैंने पहले भी वीडियो के माध्यम से बताया है, कम से कम दो छिड़काव और ज्यादा से ज्यादा तीन छिड़काव आपको ENHANCER के करने हैं। cotton में ग्रोथ नहीं हो रही हो, सफेद मक्खी का प्रकोप हो, थ्रिप्स का प्रकोप हो, यानी और पत्ता मरोड़ की अगर समस्या आपके सामने आ रही हो, तो इसका उपयोग साथियों कीजिए और बहुत शानदार रिजल्ट आपको मिलेगा। आप बाजार से जो भी पेस्टिसाइड लेके आते हैं, जो भी दवाइयां आप लेके आते हैं, वो दुकानदार जो भी आपको डोज बताते हैं उसकी आधी डोज आप कर लीजिए। मैं ये कहता हूं कि आप बिलीव नहीं कर पाएंगे, इतना शानदार रिजल्ट आपको मिलेगा। एक पहले भी मैंने आपको बताया था पिछले भाग में, जब cotton के cotton जो हमारी युवा अवस्था के समय होती है, उस समय क्या होता है कि पौधा जल जाता है। वो मुख्य रूप से अगर बात करें तो माइक्रोन्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी होती है और काफी तत्व वेस्ट डिकम्पोजर में ऑलरेडी है, माइक्रोन्यूट्रिएंट पत्थर के जूस उसमें ऑलरेडी है, और जो ENHANCER आपके बीच में है ये ग्रोथ प्रमोटर का काम साथियों करेगा। तो मैं साथियों से निवेदन करूंगा, तरह तरह चक्कर काटने की बजाय एक एकड़ के लिए एक बोतल की आवश्यकता होती है। एक एकड़ के लिए एक बोतल की आवश्यकता होती है। कैसे बनाना है, कैसे तैयार करना है, इस विषय में पहले भी मैं आपको बता बता चुका हूं। तो चाहे कैसा भी थ्रिप्स हो, थ्रिप्स का कैसा भी कंट्रोल हो, चाहे आप उसके अंदर वाइट यानी सफ़ेद मक्खी का प्रकोप हो या उसके अंदर मीली बग का प्रकोप हो, कोई भी समस्या क्यों ना हो, ENHANCER के एक या दो छिड़काव आप करवा दीजिए, आपको शानदार रिजल्ट मिलेगा। और जैविक फार्मिंग करने वाले साथी जो तरह तरह के माइक्रोन्यूट्रिएंट या तरह तरह के जो भी पेस्टिसाइड बनाते हैं, उनको ज़्यादा बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप एक कीटनाशक भी बना लेंगे तब भी आपके लिए सफिशिएंट है। इसके साथ इसका उपयोग करवाइए, बहुत शानदार और बहुत बेहतरीन परिणाम आपको मिलेगा। कुछ साथियों ने सवाल किया, सर हमारे पास कीटनाशक भी नहीं है, हम कीटनाशक नहीं डालते हैं, वेस्ट डिकम्पोजर बिल्कुल डालिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसके भी आपको बहुत अच्छे बेनिफिट मिलेंगे।
क्योंकि ये पौधे के पत्तों को चिपक कर काफ़ी समय तक उसके ऊपर अपना कंट्रोल रखता है। ENHAANCER का मुख्य रूप से कार्य ये। और काफ़ी फार्मर ने हमारे बीच में यूज भी किया और उनके वीडियो भी आने स्टार्ट हो गए हैं। उनके जैसे वॉइस मैसेज या कुछ फोटोज, बोला सर हमने ENHAANCER का उपयोग किया इतना, उनके वीडियो हम जल्दी ही आप लोगों के बीच में अपलोड करने स्टार्ट करने वाले हैं। किसी ने फूल में उपयोग किया, किसी ने वेजिटेबल में उपयोग किया, यानी इतने बहुत शानदार परिणाम। तो साथियों मैं ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा। cotton के अंदर आप ENHAANCER को अवश्य लीजिए, अवश्य आप ENHAANCER को लीजिए। आप अन्य मार्केट से मिलने वाली जो भी महंगी महंगी पेस्टिसाइड है उनको भूल जाएंगे। तो साथियों मैं ज़्यादा आपका समय नहीं लूँगा। जिस भी साथी को वेस्ट डिकम्पोजर, तरल वेस्ट डिकम्पोजर का बोतल नहीं मिल रहा हो या ENHAANCER का बोतल नहीं मिल रहा हो, आप मेरे से लीजिए या किसी अन्य साथी से लीजिए, वो कोई इशू नहीं है। तो आप वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कॉल करके या मैसेज करके आप प्राप्त कर सकते हैं। और अगला जो पार्ट हम आप लोगों के बीच में बनाएंगे, कुछ किसान साथियों के हमारे बीच में कमेंट आए हुए हैं, एक तो गन्ने के ऊपर, एक दहन के ऊपर और दूसरा मिर्ची के ऊपर। उसके ऊपर हम जल्दी आप लोगों के बीच में वीडियो अपलोड करेंगे, टर्म बाय टर्न करते जाएंगे। और फिर आने वाले समय में रोगों से संबंधित, क्योंकि इस मौसम में सबसे ज़्यादा रोग का प्रकोप रहेगा, उन विषयों पर भी आप लोगों के बीच में बातचीत करेंगे। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद, राम राम, जय भारत।